cricket में भारत और PAKISTAN से बड़ा मुकाबला शायद ही कोई हो। इस मैच पर पूरी दुनिया की नजरें हैं। इस मैच को लेकर हर कोई उत्साहित है। अगर आप भी चाहते हैं भारत और PAKISTAN के बीच एक और मैच हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को 215 सब्सक्राइबर्स पूरे कर देना। चलिए आगे बढ़े। हाल ही में ये दोनों टीमें वनडे world cup 2023 में भिड़ी, जिसमें भारत विजयी रहा। अब एक बार फिर भारत और PAKISTAN के बीच टकराव होने जा रहा है। यह मैच अमेरिका में खेला जाएगा। इस मैच की तारीख तय हो गई है। अब इन दोनों टीमों के बीच मुकाबले का इंतजार करना होगा। यह मैच 24 दिसंबर को खेला जाएगा, जिसमें भारत और PAKISTAN की टीमें भिड़ेंगी। यह मैच अमेरिका में होगा और ह्यूस्टन का मोसेस क्रिकेट स्टेडियम इस मैच की मेजबानी करेगा। यानी इस मैच का मेजबान न तो PAKISTAN है और न ही भारत। यह अमेरिका द्वारा आयोजित किया जाता है और एक कारण से। दरअसल अमेरिका ने अमेरिका प्रीमियर लीग की शुरुआत की है। इस लीग में कुल सात टीमें हैं। इस लीग में सात टीमें हैं जिनका नाम cricket खेलने वाले देशों के नाम पर रखा गया है। इस लीग में 24 दिसंबर को भारत और PAKISTAN के बीच मैच खेला जाएगा। हालांकि ये दोनों टीमें अंतर्राष्ट्रीय टीमें नहीं हैं, बल्कि भारत और PAKISTAN के नाम पर टीमें हैं जिनमें कुछ ऐसे खिलाड़ी होंगे जो दोनों देशों के लिए खेल चुके हैं। 24 दिसंबर को प्रीमियर इंडियंस का मुकाबला प्रीमियर PAKISTAN से होगा। यानी भारत और PAKISTAN दोनों टीमों में अपने देश की टीमों का प्रतिनिधित्व करने वाले न्यूनतम एक और अधिकतम दो खिलाड़ी होने चाहिए। एस श्रीसंत और स्टुअर्ट बिन्नी इंडियन प्रीमियम के लिए खेलेंगे। श्रीसंत उस भारतीय टीम का हिस्सा थे जिसने 2007 टी बीस वर्ल्ड कप के फाइनल में PAKISTAN को हराकर खिताब जीता था। प्रीमियम PAKISTAN टीम में सोहेल तनवीर, उस्मान कादिर और फवाद आलम जैसे खिलाड़ी होंगे। इसके अलावा बाकी खिलाड़ी अमेरिका से होंगे। ये है बाकी टीमें। नियमों के मुताबिक प्लेइंग 11 में 6 से ज्यादा इंटरनेशनल खिलाड़ी नहीं हो सकते। प्रीमियम इंडियंस और प्रीमियम PAKISTAN के अलावा लीग में premium Afghan, premium American, premium ऑस्ट्रेलियाई, प्रीमियम कैनेडियन और प्रीमियम वेस्ट इंडीज नाम की टीमें होंगी। इस लीग में कई ऐसे खिलाड़ी खेलेंगे जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी प्रतिभा दिखा चुके हैं। श्रीसंत और तनवीर दोनों 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के फाइनल में खेले थे।